Hello guys, welcome back to my YouTube channel TirdiyaClasses। तो दोस्तों आज अपने पढ़ने वाले हैं diseases of bajra क्रॉप, यानी कि जो आपकी बाजरा क्रॉप है जिसको अपने pearl millet भी कह देते हैं, उसके अंदर कौन कौन से रोग लगते हैं, उनके क्या कॉजल ऑर्गेनिज्म है, क्या उनके सिम्टम्स है और उनको कैसे management किया जाता है, तो उसके बारे में अपने आज डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है गोविंद तिरदिया और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल tirdiya classes। तो जो फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपकी बाजरा की डिजीज है वो है डाउनी मिल्ड्यू ऑफ बाजरा। क्या है? डाउनी मिल्ड्यू ऑफ बाजरा। ये एक फंगल डिजीज है, यानी एक फंगस से होती है। तो स्क्लेरोस्पोरा जो ग्रेमिनिकोला है ये इसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है। क्या है? Sclerospora graminicola downy mildew of bajra का कॉजल ऑर्गेनिज्म है। ठीक है, डाउनी मिल्ड्यू ऑफ बाजरा को अपने green ear disease of bajra भी कह देते हैं या फिर green leaf ear disease of bajra भी कह देते हैं। ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। सिम्टम्स की बात करें तो इसमें क्या होता है कि जो पत्ती होती है उसकी लोअर सरफेस पर, ठीक है, लीव्स की लोअर सरफेस पर आपको वाइट कलर की डाउनी फंगल ग्रोथ दिखती है। ठीक है, पत्ती की जो लोअर सरफेस होती है वहाँ पर वाइट वाइट कलर की आपको डाउनी फंगल ग्रोथ देखने को मिलती है। ठीक है, इसके अलावा इसमें क्या होता है कि जो इन्फेक्टेड प्लांट होते हैं उसमें ईयर ही नहीं बनते। ठीक है, ईयर जो होते हैं आपके वो नहीं बनते, अगर बन भी जाए तो उसमें क्या वो फिर मालफॉर्म्ड हो जाते हैं और एक ग्रीन लीफी लाइक स्ट्रक्चर के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। ठीक है, तो ये इसका मेजर सिम्टम है कि जो आपके ईयर होते हैं, जो इन्फ्लोरेसेंस होता है, ठीक है, वो क्या होता है, मालफॉर्म्ड होके ग्रीन लीफी लाइक स्ट्रक्चर के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। इसलिए इसको अपने डाउनी मिल्ड्यू बाजरा को ग्रीन ईयर डिजीज भी कहते हैं बाजरा की। ठीक है, the fungal pathogen transfer all floral parts in into green linear leafy structure. जितने भी आपके फ्लोरल पार्ट्स होते हैं वो सारे के सारे आपकी ग्रीन लीफी स्ट्रक्चर के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। जैसे ही डिजीज का इन्फेक्शन ज़्यादा होता है उस टाइम ये जो मालफॉर्म्ड यानी कि जो जो मालफॉर्म्ड फ्लोरल स्ट्रक्चर है वो कहने का मतलब है जो आपकी जो जो ईयर्स है वो ग्रीन लीफी स्ट्रक्चर के अंदर कन्वर्ट हुए हैं वो कैसे हो जाते हैं, बाद में ब्राउन हो जाते हैं और वो बाद में ड्राई हो जाते हैं। ठीक है, तो ये थे डाउनी मिल्ड्यू ऑफ बाजरा के सिम्टम्स। तो आप इमेज में भी देख सकते हो, ये देखो लोअर सरफेस पर आपको वाइट कलर की फंगल ग्रोथ इसमें देखने को मिलेगी। ठीक है, दोनों इमेज में। और ये आपकी ग्रीन लीफी स्ट्रक्चर जो ईयर्स है वो मालफॉर्म्ड हो रही है और ग्रीन लीफी लाइक स्ट्रक्चर के अंदर कन्वर्ट हो रही है। तो ये सिम्टम है डाउनी मिल्ड्यू ऑफ बाजरा की। management कैसे करेंगे? यूज करेंगे healthy seed in healthy soil. जो आपके इन्फेक्टेड प्लांट्स हैं उनकी रोगिंग कर देंगे, फील्ड सैनिटेशन कर देंगे। ठीक है, सीड ट्रीटमेंट करेंगे मेटालैक्सिल से या फिर आप फोलियर स्प्रे स्प्रे कर सकते हो आप मेटालैक्सिल से जीरो पॉइंट फोर परसेंट। तो ये management है डाउनी मिल्ड्यू ऑफ बाजरा का। ठीक है, और जो नेक्स्ट जो आपकी इंपॉर्टेंट डिजीज है बाजरा की वो है अर्गट ऑफ बाजरा। क्या है? बाजरा का अर्गट। किससे होती है ये, इसका क्या कॉजल ऑर्गेनिज्म है? क्लेविसेपस फ्यूजीफॉर्मिस। ठीक है, अर्गट ऑफ बाजरा होती है क्लेविसेपस फ्यूजीफॉर्मिस से। किससे होती है? क्लेविसेपस फ्यूजीफॉर्मिस से। ठीक है, दोस्तों क्या होता है कि ये अर्गट क्या करता है, ये क्या करता है, एक तो यील्ड रिड्यूस करता है, ग्रेन की यील्ड तो रिड्यूस करता है, उसके साथ क्या करता है ह्यूमंस के लिए ये एक मतलब कि टॉक्सिक टॉक्सिक का काम करता है, हेल्थ हजार्ड है ह्यूमंस या एनिमल्स के लिए। क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो इसमें एक एल्केलॉइड होता है जिसको अर्गोटिन नाम से अपने कहते हैं, एल्केलॉइड होता है, ठीक है। तो उस एल्केलॉइड के अंदर क्या होते हैं, उस फंगस के स्क्लेरोटिया होते हैं, ठीक है। तो जब अपने pearl millet या pearl millet बाजरा से जो भी आपका प्रोडक्ट जब ह्यूमन या एनिमल्स खाते हैं तो उसमें वो जो एल्केलॉइड होता है वो उस वो मतलब उसमें स्क्लेरोटिया होते हैं, तो वो एक पॉइजन का काम करता है। तो ध्यान रखना कि अर्गट जो होता है ग्रेन यील्ड कम रिड्यूस करने के साथ साथ ह्यूमन के लिए और एनिमल के लिए हेल्थ हजार्ड का काम करता है, क्योंकि इसमें एल्कलॉइड होता है, जिस उस एल्कलॉइड के अंदर स्क्लेरोटी होते हैं इस फंगस के, ठीक है, क्लेविसेप्स फ्यूजीफॉर्मिस के। सिम्टम्स की बात करें तो इसमें एक क्रीमी टू पिंक आपका एक मतलब कुछ देखने को मिलेगा आपको, चिपचिपा गाढ़ा पदार्थ, क्रीमी या पिंक कलर का, ठीक है, वो उसको अपने हनी ड्यू कहते हैं, ठीक है, ऊज कहते हैं, हनी ड्यू है ना, ऊज वो निकलता है आपका, कहाँ से निकलता है, जो आपका जो फ्लोरेट्स होते हैं, जो इन्फ्लोरेसेंस जो पेनिकल्स वगैरह होते हैं pearl millet के, है ना, वहाँ से निकलते हैं ना, यानी कि क्रीम से पिंक कलर का आपका एक चिपचिपा गाढ़ा पदार्थ निकलता है जिसको अपने हनी ड्यू कहते हैं। हनी ड्यू की ड्रॉपलेट्स निकलती है, ठीक है, शहद के जैसी है ना, जो भी इन्फेक्टेड फ्लोरेट्स है या पेनिकल्स है वहाँ से। तो उसके बाद में उसमें क्या होता है, स्क्लेरोटिया बन जाते हैं, ठीक है। 10 से 15 दिन बाद में क्या होती है, वो जो आपकी हनी ड्यू की जो ड्रॉपलेट्स होती है ना, वो हार्डन हो जाती है, ड्राई हो जाती है, सूख जाती है, और सूख के कैसी हो जाती है, हार्ड हो जाती है, और dark brown to black sclerotia उसके अंदर आ, मिलते हैं आपको, यानी कि पेनिकल के अंदर जो सीड होते हैं उस सीड की जगह आपको डार्क ब्राउन से लेकर ब्लैक स्क्लेरोटिया मिलते हैं, ठीक है। तो ये इसके सिम्टम थे। इमेज में भी देख सकते हो, ये जो आपको दिख रही है ये मतलब क्रीमी टू पिंक कलर के ये आपको ड्रॉपलेट्स मिल रही, इसी को अपने बोलते हैं हनी ड्यू। क्या बोलते हैं इसको, हनी ड्यू बोलते हैं। शहद होता है ना, उसकी जैसे आपको पिंक या क्रीमी आपको ड्रॉपलेट्स मिलती हैं, इसमें आपको क्रीमी ड्रॉपलेट्स दिखेगी थोड़ी, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, 10 से 15 दिन बाद में क्या हो जाते हैं, सूख जाते हैं और क्या हो जाते हैं, हार्ड हो जाते हैं, और उसमें स्क्लेरोटिया डेवलप हो जाता है, ठीक है। तो ये सिम्टम्स है अर्गट ऑफ बाजरा के। अब इसको management कैसे करेंगे, हेल्दी सीड यूज करेंगे हेल्दी सॉइल के अंदर, ठीक है। क्रॉप रोटेशन अप्लाई करेंगे, या फिर जो आपकी इन्फेक्टेड इन्फ्लोरेसेंस है उसको रिमूव कर देंगे, उसकी बर्निंग कर देंगे, सीड ट्रीटमेंट कर देंगे टेन परसेंट साल्ट सॉल्यूशन से। इससे क्या होता है कि साल्ट सॉल्यूशन में उस, उस मतलब इसके जो सीड होते हैं अर्गट से इन्फेक्टेड सीड होते हैं, उनको डालते हैं ना, तो वो जो हल्के सीड होते हैं वो ऊपर आ जाते हैं, जो अर्गट से जो इन्फेक्टेड सीड है वो ऊपर आ जाते हैं, उनको फिर अलग कर देते हैं और दो तीन बार उसको अच्छे पानी से साफ़ करके अपने वो सीड काम में ले लेते हैं, ठीक है। इसके अलावा अपने फोलियर स्प्रे कर सकते हैं मैंकोजेब की zero point two five percent, या फिर कुछ और फंजीसाइड है जैसे एजोल्स है, बेनोमिल है, या प्रो, प्रोपिकोनाजोल या टेबुकोनाजोल, ये भी अपने अर्गट जो बाजरा है इसके कंट्रोल मेजर्स में काम में ले सकते हैं।
फिर नेक्स्ट जो डिजीज है आपकी वो है समट ऑफ बाजरा, ठीक है। तो समट ऑफ बाजरा किससे होती है, ये भी एक फंगल डिजीज है। तो इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो है टोलीपोस्पोरियम पेनिसिलरी। क्या है? टोलीपोस्पोरियम पेनिसिलरी, ठीक है। समट ऑफ बाजरा का कॉजल ऑर्गेनिज्म है टोलीपोस्पोरियम पेनिसिलरी। इसके सिम्टम्स की बात करें, इसमें आपको एक सोरी डेवलप होगी, सोरी यानी कि एक स्ट्रक्चर होती है, ठीक है, वो आपको इमेच्योर होगी, वो ग्रीन होगी, ठीक है। वो सोरी आपको ग्रीन और इमेच्योर जो होगी वो आपको डेवलप होगी, उस जो सिट्टा होगा, भुट्टा होगा जो आपका बाजरा का, उसके अंदर, ठीक है। जो नॉर्मल जो भुट्टे के अंदर जो सीड होते हैं ना, उस सिट्टे के अंदर नॉर्मल जो सीड होते हैं उस सीड से वो सोरी क्या होगी, बड़ी होगी, ठीक है, साइज में बड़ी होगी। और वो जो पेनिकल्स होता है वहाँ पर आपको जो ग्रेन फिलिंग स्टेज होती है उस पेनिकल्स में जो ग्रेन जो बनने स्टार्ट होंगे उस टाइम वो डेवलप हो जाएगी, ठीक है। जैसे जैसे वो सॉरी मतलब जो दाने हैं वो आपके मैच्योर होते जाएंगे, वो सॉरी आपकी कलर चेंज कर लेगी, यानी कि वो आपका ग्रीन से आपको डार्क ब्राउन कलर में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। और बाद में क्या हो जाता है, डार्क ब्राउन से ब्लैक में हो जाएगी और उसमें सॉरी के अंदर आपको टीलियोस्पोर्स जो होते हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। डार्क टीलियोस्पोर्स वो पूरी की पूरी सॉरी आपकी भर जाएगी, ठीक है। जैसे आप इमेज में देख सकते हो कि इसमें ये जो आपको ग्रीन कलर के बड़े-बड़े जो दाने मिल रहे हैं तो इसी को अपने सोरी कहते हैं, क्योंकि नॉर्मल जो साइज होता है ना जो उससे थोड़े से बड़े होते हैं ये ना, तो ये ग्रीन कलर से फिर ये ब्राउन कलर के हो जाते हैं, फिर वाइट कलर के हो जाते हैं और इसमें फिर आपको डार्क टीलियोस्पोर्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये आप इमेज में देख सकते हो, ये आपका एकदम मतलब वो हेल्दी सिट्टा है ना, तो इसमें आपके जो दाने की साइज है सबके एक समान है ना, तो इसमें क्या होता है कि जो मतलब कि हेल्दी जो सीड्स होता है उससे सोरी की साइज थोड़ी बड़ी हो जाती है और ग्रीन से ब्राउन कलर की हो जाती है और उसमें बाद में टीलियोस्पोर्स आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। management कैसे करेंगे, हेल्दी सीड यूज करेंगे, हेल्दी सॉइल के अंदर जो आपके डिजीजेड जो प्लांट पार्ट्स हैं उनकी रोगिंग कर देंगे, यानी कि उसको फील्ड से हटा देंगे, ठीक है। लेकिन जो समट का जो बेस्ट management है वो है आपको रेसिस्टेंट वैरायटीज ग्रो करेंगे, ठीक है। इसके अलावा अपने फोलियर स्प्रे कर सकते हैं मैंकोजेब से zero point two five percent, seed treatment कर सकते हैं एग्रोसेन से टू पॉइंट फाइव ग्राम या थायरम या कैप्टन से कर सकते हैं थ्री ग्राम। तो ये management थे समट ऑफ बाजरा के। फिर आपकी नेक्स्ट डिजीज है वो है रस्ट ऑफ बाजरा। तो किससे होती है, इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो है पक्सीनिया पेनिसिटी, ये भी एक फंगल डिजीज है। पक्सीनिया पेनिसिटी कॉजल ऑर्गेनिज्म है रस्ट ऑफ बाजरा का, ठीक है। सिम्टम्स की बात करें तो इसमें जो आपका फोलिएज होता है या जो लिप्स होती है उस पर आपको रेडिश ब्राउन या रेडिश ऑरेंज आपको रेडिश ऑरेंज आपको मतलब कलर के आपको पैचेज या कह लो सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसे ये डिजीज मतलब कि इसका इन्फेक्शन बढ़ता है उस टाइम जो वो लीफ है वो विल्ट हो जाती है और आपको नेक्रोटिक हो जाती है वो लीफ के अपेक्स से बेस तक, ठीक है। जैसे इमेज में देख सकते हो ये आपकी पत्ती से इसमें आपको reddish brown to reddish orange colour के आपको इसमें सिम्टम देखने को मिलेंगे, ठीक है। management कैसे करेंगे, हेल्दी सीड यूज करेंगे, हेल्दी सॉइल के अंदर रेसिस्टेंट वैरायटीज ग्रो करेंगे, ठीक है, और वीड कंट्रोल करेंगे। इसके अलावा जो ओवरहेड इरिगेशन है उससे बचेंगे, ठीक है, और सल्फर की आपने डस्टिंग कर देंगे, ठीक है। तो ये management थे रस्ट ऑफ बाजरा के, ठीक है दोस्तों।
तो ये चार मेजर डिजीज थी, रस्ट, स्मट, डाउनी मिल्ड्यू, अर्गट, ठीक है। मेनली क्वेश्चन आता है आपके अर्गट और डाउनी मिल्ड्यू से, ठीक है। तो ये बाजरा की इतनी मेन जो मेजर डिजीज थी वो मैंने आपको बता दी। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।